हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel English literature hub में। सो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपनी जो हमारे कल जो हमने वीडियो डिस्कस की थी, यानी जो राइटर्स हैं उनकी date of birth, date of death, place of birth and place of death के ऊपर, उसका पार्ट टू आज हम डिस्कस करेंगे। पार्ट वन में डिस्कस किए थे फाइव राइटर्स को और इस वीडियो में भी हम डिस्कस करेंगे फाइव राइटर्स को, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं यहाँ पे अपनी वीडियो को। तो यहाँ पे हम टफ जो हमारे पहले राइटर यहाँ पे दिख रहा होगा आपको, चार्ल्स डिकेंस है यहाँ पे। तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को टाइम वेस्ट ना करते हुए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर टच कर दीजिए ताकि आने वाली वीडियोस की जितनी भी नोटिफिकेशंस होंगी आपको आपके फ़ोन पर तुरंत मिल जाएंगी और आपकी जो प्रिपरेशन है वो एकदम एज एज यूजुअल आपकी चलती रहेगी, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स, फैमिली और रिलेटिव्स में शेयर भी ज़रूर करें, क्योंकि जो प्रिपरेशन का कोई कर रहा है English literature के रिगार्डिंग, कोई टीचिंग एग्जाम की कोई तैयारी कर रहा है, तो उसको भी इस वीडियो को आप शेयर ज़रूर कीजिए ताकि उस, उनको भी ये फ़ायदा मिल सके। सो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। तो यहाँ पे जो हमारे फर्स्ट जो राइटर हैं वो है हमारे चार्ल्स डिकेंस, ठीक है। उनका पूरा नाम क्या है यहाँ पे, चार्ल्स जॉन हुफैम डिकेंस। तो पूरा नाम भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कभी कभार कि जो चार्ल्स डिकेंस है उनका पूरा नाम क्या था, तो आपको ये बात भी एकदम क्लियर होना चाहिए। और ये जो कौन थे ये, ये विक्टोरियन पीरियड के नॉवलिस्ट और जर्नलिस्ट थे। नॉवलिस्ट का मतलब होता है यानी कि जो उपन्यास लिखते हैं उसको बोलते हैं नॉवलिस्ट, और जर्नलिस्ट का मतलब होता है पत्रकार, ठीक है। तो ये विक्टोरियन पीरियड के वो उपन्यासकार भी थे और पत्रकार भी थे। और कब पैदा हुए थे ये, seventh Feb eighteen twelve at Landport Portsmouth England में ये पैदा हुए थे। और उनकी मृत्यु हुई थी नाइन्थ जून एटीन सेवेंटी को। कहाँ, किस जगह पर, Gods Hill Place, Hingham, Kent, England के अंदर, ठीक है। और उनकी एज थी उस टाइम पे फिफ्टी एट ईयर्स। और उनको दफनाया गया था वेस्टमिंस्टर एबे में। कब दफनाया गया था, इनकी मौत के पाँच दिन बाद, यानी कि फोर्टीन जून एटीन सेवेंटी को, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं नेक्स्ट जो हमारा है, जो हमारे नेक्स्ट राइटर हैं वो हैं अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन। तो जो हमने पहला राइटर जो हमने डिस्कस किया था अभी चार्ल्स डिकेंस, वो भी विक्टोरियन पीरियड के वो राइटर थे वो, और ये भी विक्टोरियन पीरियड के वो ये राइटर हैं। ये जो अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन है ये विक्टोरियन पीरियड के फर्स्ट राइटर हैं ये, ठीक है। अगर उनको आपसे पूछा जाता है कि विक्टोरियन पीरियड के जो फर्स्ट राइटर थे वो कौन थे, तो आपको आंसर क्या होगा आपका, अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन। और विक्टोरियन पीरियड के जो लास्ट राइटर हैं वो कौन थे, थॉमस हार्डी, ठीक है। ये बात भी आपको याद रखनी है, फर्स्ट एंड लास्ट।
तो यहाँ पे देखते हैं जो अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन है वो कब पैदा हुए थे, सिक्स अगस्त एटीन ओ नाइन को, ठीक है, छः अगस्त अठारह सौ नौ को, किस जगह पर, सोमर्स बाय लिंकनशायर इंग्लैंड के अंदर। और उनकी मृत्यु कब हुई थी, सिक्स अक्टूबर एटीन नाइन्टी टू को, किस जगह पर, हैसलमेयर सरे इंग्लैंड के अंदर। और उनकी उम्र क्या थी उस टाइम पे जब वो एक्सपायर हुए थे, उनकी एज थी एटी थ्री ईयर्स। और उस टाइम पे वो सफ़र कर रहे थे कौन सी बीमारी से, गॉट की बीमारी से। गॉट एक तरह की एक टाइप की बीमारी होती है जिसमें जहाँ पे जो हमारे बॉडी के जो जॉइंट्स वगैरह होते हैं वहाँ पे थोड़ा स्वेलिंग आती है और पेन वगैरह होता है, ठीक है, यूरिक एसिड वगैरह टाइप का, और गठिया वाई गठिया वाई जिसको आप बोलते हो, ठीक है, उस टाइप की उनको बीमारी हुई थी। तो उस वजह से उनकी जो कंडीशन थी वो बाद में धीरे धीरे बिगड़ती चली गई और बाद में सिक्स अक्टूबर एटीन नाइन्टी टू को उनकी मौत हो गई। किस जगह पर, एल्डवर्थ नाम की जगह पर, कहाँ पे, सरे के अंदर। नेक्स्ट हमारे जो राइटर हैं वो हैं मैथ्यू आर्नल्ड। ये भी विक्टोरियन पीरियड के ये पोएट और क्रिटिक्स थे, ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है। और ये पैदा कब हुए थे, ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर एटीन ट्वेंटी टू को, किस जगह पर, लेल हेल्म मिडलसेक्स इंग्लैंड के अंदर, ठीक है। तो उन, उनकी मृत्यु हुई थी फिफ्टींथ अप्रैल एटीन एटी एट को लिवरपूल नाम की जगह पे। और उनकी उस टाइम पे उम्र थी इनकी सिक्सटी फाइव ईयर्स। और उनको दफना किस जगह पर गया था, लेल हेल्म नाम की जगह पर ही इनको दफनाया गया था, ठीक है, जहाँ पर वो पैदा हुए थे। और उस उनको उस जगह पर दफनाया गया था जहाँ पे उनके तीन बेटों को ऑलरेडी वहाँ पे दफनाया जा चुका था, ठीक है। यानी कि उनको उनके जो तीन बेटे थे वो ऑलरेडी पहले एक्सपायर हो चुके थे और जिस जगह पर उनको उनके बेटों को दफनाया गया था उसी जगह पर इनको भी दफनाया गया था मैथ्यू आर्नल्ड को, ठीक है। नेक्स्ट हमारे जो राइटर हैं वो है हमारे थॉमस हार्डी। ये विक्टोरियन, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, ये विक्टोरियन पीरियड के लिए लास्ट पोएट और नॉवलिस्ट रहे हैं ये, ठीक है। और इनके इन ये कब पैदा हुए थे ये, सेकेंड जून एटीन फोर्टी को, किस जगह पर, स्टिन्स स्टिन्सफोर्ड डॉर्सेट इंग्लैंड के अंदर। और इनकी मृत्यु कब हुई थी इनकी, इलेवंथ जनवरी नाइनटीन ट्वेंटी एट को, किस जगह पर, डॉर्चेस्टर डॉर्सेट इंग्लैंड के अंदर। यानी पैदा भी ये डॉर्सेट के अंदर ही हुए थे और इनकी मृत्यु भी डॉर्सेट के अंदर ही हुई थी, ठीक है। और उस टाइम उनकी उम्र क्या थी, एटी सेवन ईयर्स जब वो एक्सपायर हुए थे। और उस टाइम वो कौन सी बीमारी से वो सफ़र कर रहे थे, प्लूरिसी नाम की बीमारी से वो सफ़र कर रहे थे। प्लूरिसी नाम की जो बीमारी होती है फ्रेंड्स, वो जिसमें जो सिम्टम्स होते हैं वो किस टाइप के होते हैं, उसमें आदमी को थोड़ा सा चेस्ट में पेन होता है और आदमी को सांस लेने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है। इस टाइप की बीमारी उनको चल रही थी, जिसके बाद में वो कंडीशन बिगड़ने से उनकी मौत हो जाती है थॉमस हार्डी की, ठीक है। इन दिसंबर नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में उनकी थोड़ा सा कंडीशन ख़राब हो जाती है, उसके बाद उनकी मौत हो जाती है इलेवंथ जनवरी नाइनटीन ट्वेंटी एट को। और जो डॉर्चेस्टर के अंदर किस जगह मौत होती है उनकी, वो भी मैंने यहाँ पे बताया आपको, मैक्स गेट के अंदर, ठीक है।
यहाँ पे देखते हैं लास्ट जो हमारे राइटर है वो हैं थॉमस स्टर्न्स एलियट, जिनको हम टी एस एलियट के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। थॉमस स्टर्न्स एलियट, ये भी आप फुल नेम आपको याद रखना है, इसको आप इसी तरह से याद करें क्योंकि एग्जाम में आपको फुल नेम भी पूछा जा सकता है इसमें, ठीक है, शॉर्टकट में याद ना करें। जो ये थॉमस स्टर्न्स एलियट थे ये एक्चुअल में ये अमेरिकन पोएट थे, क्योंकि पैदा ये अमेरिका के अंदर हुए थे, लेकिन इनकी मौत कहाँ हुई थी, इनकी इंग्लैंड के अंदर हुई थी। तो पूरा डिटेल यहाँ पे पढ़ लेते हैं एक बार। ये एक इंग्लिश पोएट थे, एसेइस्ट भी थे, ठीक है, निबंधकार थे, ये कवि भी थे और प्ले राइट भी थे। प्ले राइट का मतलब होता है जो नाटककार जो होते हैं, जो नाटक लिखते हैं, और लिटरेरी और सोशल क्रिटिक भी थे ये ऑफ मॉडर्न एज, ये मॉडर्न एज के राइटर थे ये। इनका जन्म कब हुआ था यहाँ पे देख लेते हैं एक बार। इनका जन्म हुआ था ट्वेंटी सिक्स सितंबर एटीन एटी एट को सेंट लुइस मिजोरी यूएसए के अंदर, ठीक है। तो ये पैदा हुए थे अमेरिका के अंदर। और इनकी मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु हुई थी फोर्थ जनवरी 1965 को। किस जगह पर? केंसिंगटन, लंदन, यूनाइटेड किंगडम के अंदर, ठीक है। किस कारण हुई थी? इनको बीमारी हुई थी एम्फीसेमा नाम से। एम्फीसेमा नाम से बीमारी जो हुई थी ये एक प्रकार की क्या है, लंग डिजीज़ है, मीन्स फेफड़ों की एक बीमारी होती है। उनको इस, इस बीमारी से ये सफ़र कर रहे थे और बाद में इनकी मौत हो जाती है, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये तो, ये तो था आपका आज का जो मैंने डिटेल्स आपको बताया। तो सेम ऐसी वीडियो में हम मिलेंगे आपको कल, जिसमें हम नेक्स्ट जो फाइव राइटर्स हैं हमारे उसको हम डिस्कस करेंगे अपनी वीडियो में। तो तब तक इस चैनल के साथ आप बनिए रहिएगा और चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव्स में इसको शेयर भी ज़रूर कीजिए, ताकि सबको बराबर इन्फॉर्मेशन आपको, आपके फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव्स में सबको बराबर इन्फॉर्मेशन सबको मिलते रहे, उनकी तैयारी बराबर चलती रहे और आपकी तैयारी भी चलती रहे। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care.